नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। 12 अप्रैल 2021 सोमवती अमावस्या, एक का सिक्का चुपचाप यहां रख दें, गरीबी घर का रास्ता भूल जाएगी। जी हां दोस्तों, 12 अप्रैल को साल की पहली सोमवती अमावस्या है और इस अमावस्या को सनातन धर्म में पर्व के रूप में मनाया जाता है। अब अगर हम ज्योतिष की माने तो इस दिन पूजा पाठ करने का, नदी सरोवर में स्नान करने का और दान पुण्य करने का विशेष महत्व कहा जाता है। कहीं न कहीं यज्ञों के पुण्य के बराबर फल मिलता है अगर इस दिन दान पुण्य किया जाए सोमवती अमावस्या के दिन। और दोस्तों, इस साल की पहली यानी सोमवती अमावस्या भी है। अब सोमवती अमावस्या पर तीर्थ स्नान अगर किया जाए तो इसके पुण्य कभी खत्म नहीं होते हैं, अनेक यज्ञों के बराबर फल मिलता है। लेकिन चूंकि आज हमारा टॉपिक है एक का सिक्का चुपचाप यहां रख दें, गरीबी घर का रास्ता भूल जाएगी। जी हां दोस्तों, सोमवती के दिन अगर छोटे-छोटे प्रयोग किए जाएं तो जीवन में सुख शांति वैभव मिलता है। माता लक्ष्मी जी प्रसन्न होती हैं। चूंकि सोमवार का दिन है तो भोलेनाथ का भी दिन है। लेकिन अगर आप कहीं बाहर नहीं जा सकते नदी वगैरह में स्नान करने, तो घर में भी नहाने के पानी में गंगा जल थोड़ा सा मिला के नहाने के पानी में गंगा जल आप डाल लें और फिर स्नान कर लें। अगर मान लीजिए आपके घर में गंगा जल नहीं भी है तो तुलसी के पत्ते नहाने के पानी में डालकर नहा लें। अब चूंकि साल की पहली सोमवती अमावस्या है और इस दिन पूजा पाठ विशेष तौर पर किए जाएंगे, इसके बाद इस दिन जो सोमवती अमावस्या है इस दिन पितृदेवों के निमित्त भी विशेष प्रयोग किए जाते हैं। पितृदेवों को प्रसन्न करने के लिए अमावस्या से ज्यादा शुभ दिन कोई नहीं होता है। और जब सोमवती अमावस्या हो तो विशेष शुभ माने जाते हैं, तब तो सोने पे सुहागा। अगर कुंडली में पितृदोष हो तब ऐसे दिन पितृ यानी पितर देव की पूजा जरूर करनी चाहिए और पितरों के निमित्त आशीर्वाद लेना चाहिए। जीवन में आने वाली समस्याओं से मुक्ति मिलती है। 12 अप्रैल को सोमवार को सुबह 8 बजे समाप्त हो जाएगी सोमवती अमावस्या, यानी कि अमावस्या समाप्त हो जाएगी सोमवार को सुबह 8 बजे। तो आपको सुबह ही सुबह स्नान दान करने का प्रयोग करना चाहिए। सुबह 8 बजे के पहले पहले आप यानी कि प्रयोग कर लें। और प्रयोग तो आप किसी भी दिन कर सकते हैं, यानी कि ना स्नान और दान कर लें, दो चीज ध्यान रखें, स्नान और दान। बाकी आप यानी कि किसी भी समय कर सकते हैं जो आप प्रयोग करेंगे, जैसे कि अमावस्या के दिन किसी भी समय ये प्रयोग कर सकते हैं जो हम आपको प्रयोग बताएंगे 1 रुपए के सिक्के का। सोमवती अमावस्या के दिन भूल कर भी मांस, मदिरा, लहसुन, प्याज वगैरह सेवन ना करें। घर में लड़ाई झगड़े, कलह क्लेश, विवाद ना करें और ना ही झूठ बोलें, ना ही किसी के, किसी को कड़वे वचन बोलें। घर के बड़े बुजुर्गों का अपमान ना करें और शरीर पर तेल भी ना लगाना चाहिए, खासकर सरसों का तेल ना लगाएं और तेल से मालिश भी ना करें। साथ ही ब्रह्मचर्य का पालन करें तो बढ़िया है। संभव हो तो इस सोमवती अमावस्या के दिन स्नान करने के पहले कुछ भी बात ना करें। पानी जब आप डालें तो मौन होकर डालें, फिर स्नान, यानी कि मौन होकर स्नान करें। विशेष पुण्य मिलता है इससे। इस दिन बहुत सारे प्रयोग किए जाते हैं। खासकर आज चूँकि हमारा टॉपिक है एक रुपए के सिक्के का। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक रुपए के सिक्के का प्रयोग बताएँगे कि सोमवती अमावस्या के दिन एक रुपए का सिक्का चुपचाप आपको यहाँ रख देना है। वैसे दोस्तों छोटे छोटे प्रयोग तो आप करते ही हैं, बहुत सारे प्रयोग करेंगे। जीवन में अगर बहुत ज़्यादा परेशानी, कष्ट बढ़ जाए, तब सोमवती अमावस्या के दिन सुबह स्नान वगैरह करके स्वच्छ कपड़े पहन ले। अब शिव जी के मंदिर में चले जाइए, क्योंकि सोमवार का दिन भी है तो सोमवार के दिन शिव जी की पूजा आराधना ज़रूर करनी चाहिए। शिव जी के मंदिर में एक लोटा जल और बेलपत्र लेकर जाइएगा। अब इस जल को शिवलिंग पर अर्पित कर दें। एक साथ नहीं बोले, यानी धीरे धीरे आप अर्पित करें धीरे धीरे डालें। ओम नमः शिवाय मंत्र का खूब जाप करें, आपके जीवन के हर कष्ट दूर हो जाएँगे। अगर पितृदोष ज़्यादा परेशान कर रहे हैं, तब आप इस सोमवती अमावस्या के दिन आप भगवान सूर्य को जल देते समय एक चुटकी काला तिल डालकर अर्पित करें और साथ ही इस दिन काला तिल का दान भी कर देना चाहिए। अब दोस्तों, चूँकि हमारा टॉपिक है एक रुपए के सिक्के का, सोमवती अमावस्या के दिन आप किसी भी समय, वैसे खासकर रात को समय आपको करना है, ध्यान रखिएगा, रात के समय आपको ये करना है एक रुपए के सिक्के का प्रयोग। रात के समय क्या करें कि आप पूजा, यानी कि देखिए, अब इस दिन चूँकि सोमवार के दिन है तो पूजा पाठ आप करेंगे ही तो माता लक्ष्मी जी के पास आप क्या करें कि उनकी भी पूजा आराधना करें और विशेषकर महादेव की भी पूजा आराधना करें। तो आप क्या करेंगे, थोड़ा सा आप एक कटोरी में गंगा जल लें, उसमें एक रुपए के सिक्के डाल लें और पूरे घर में इस गंगे जल का छिड़काव करें। और यह एक रुपए का सिक्का जब बचे तो एक रुपए के सिक्के को आप लेकर आइए और आप चुपचाप महादेव को, यानी जो भोले भंडारी की तस्वीर है, आप जहाँ फोटो वगैरह आपका पूजा स्थान है, उनके सामने वहीं पर बैठ के, उनके सामने वहीं पर इस सिक्के पे थोड़ा सा आप क्या करें कि चंदन, सफेद चंदन लगा दें। लेकिन ध्यान रखिएगा, सफेद चंदन लगाते समय ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते रहना है। दाहिने हाथ में इस एक रुपए के सिक्के को लेकर और अपनी मन की मनोकामनाओं को बोलकर आप भोलेनाथ शिव शंभू को अर्पित कर दें, चढ़ा दें। या तो आप दिन में भी आप कर सकते हैं, दिन में अगर आप करते हैं, शाम के समय नहीं कर सकते तो शिवलिंग पर चढ़ा दें इस एक रुपए के सिक्के को। एक रुपए के सिक्के को आप घर में पहले दिन में भी आप गंगा जल से पूरे घर में छिड़काव कर दें। एक रुपए का सिक्का लेकर इसको आप शिवलिंग के पास जाइए, आप सफेद चंदन आप लगाइए इसमें और अपने दाहिने हाथ में लेकर मन की मनोकामनाएँ बोलिए और एक रुपए का सिक्का शिवलिंग पर चढ़ा दीजिए। और आपको अगले दिन यानी कि अगले सूर्योदय होने से पहले इस एक रुपए के सिक्के को आप लेकर आइए और अपने घर के तिजोरी जहां आप रखते हैं अपना खजाना या कीमती वस्त्र अलमारी में वहां रख दें।
इस सिक्के का प्रयोग और यानी ऐसे करना और चमत्कार इसका देखिए, अगर आप किसी कार्य के लिए जा रहे हैं, इस एक रुपए के सिक्के को अपने पास रखिए, जेब में, पॉकेट में, फिर किसी काम को करिए, फिर देखें कैसे चमत्कार होता है, जीवन की समस्त परेशानियाँ दूर हो जाएँगी। सोमवती अमावस्या के दिन आप जब सोते हैं तो सो, सोने से पहले आप क्या करें कि पूजा स्थान पे आप एक रुपए का सिक्का रख दें। फिर आप जब सोने जाए तो एक रुपए का सिक्का उठाकर आप अपने तकिए के नीचे रख लें इस एक रुपए के सिक्के को। और अगले दिन इसको क्या करें, किसी जाकर मंदिर में दान पेटी में डाल दें। किसी को देना नहीं है, ध्यान रखिएगा, दान पेटी में डाल दें। जीवन की जितने भी निगेटिविटी है, सारी चीज़ें दूर चली जाएँगी, घर में सुख शांति वैभव आएगा, छप्पर फाड़ के धन संपदा आएगा। महादेव जी प्रसन्न होंगे, चूँकि सोमवार के दिन महादेव जी का है और सोमवती अमावस्या है तो इस दिन बहुत शुभ लाभ होगा अगर आप सोमवार के दिन महादेव जी के निमित्त एक रुपए के सिक्के का प्रयोग करते हैं। खासकर शिवलिंग पर एक रुपए का सिक्के का प्रयोग करके आप अपने अलमारी पर ज़रूर रख दें और ये एक रुपए का सिक्का, जो दूसरा एक रुपए का सिक्का, इसको भी आप अपने तकिए के नीचे ज़रूर रख लें और अगले दिन इसे दान पेटी में डाल दें। आप चाहें तो एक रुपए का सिक्का नहीं है तो पाँच रुपए का सिक्के का प्रयोग कर ले, दस रुपए का सिक्के का प्रयोग कर ले, लेकिन आपको सिक्के का प्रयोग ज़रूर करना है। वैसे आजकल एक रुपए का सिक्का नहीं मिलेगा तो पाँच रुपए का सिक्के का भी प्रयोग कर सकते हैं। ज़्यादा परेशानी बढ़ जाए, ज़्यादा तंगी आ जाए, गरीबी आपके घर का रास्ता नहीं छोड़ रही है तो आपको क्या करना है? चाहते हैं आपकी लक्ष्मी माता आपके घर में सदैव वास करें और खूब धन संपदा महादेव जी की कृपा आपके घर में बनी रहे। तो आपको क्या करना है? एक रुपए का सिक्का अपने दाहिने हाथ में लेना है और शाम के समय आपको एक कटोरी में थोड़ा सा दूध डाल देना है, उसमें गंगा जल डाल दें और थोड़ी सी उसमें तुलसी के पत्ते पहले दिन में ही तोड़ कर उसमें डाल दें और इसे खुले आसमान पर रख दें। रात का पूरा जो अमावस्या है, चाँद का रोशनी इसमें पड़नी चाहिए पूरी रात। और अगले दिन इसको सूर्योदय से पहले इस जल को क्या करें कि इस जल को आप यानी तुलसी के पेड़ पे डाल दें, जो ये दूध से और गंगा जल का दूध है, और इस एक रुपए के सिक्के को आप चुपचाप अपने अलमारी पे रख दें। जीवन में धन बढ़ेगा, संपत्ति बढ़ेगी, गरीबी आपके घर का रास्ता भूल जाएगी और सदैव महादेव और माता लक्ष्मी जी की कृपा आपके घर में बनी रहेगी। दोस्तों, कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय हर महादेव, जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखें और जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर करें, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें उसे शेयर करिए। जय माँ।